नेक्स्ट है I be any interval disjoint from this. Disjoint का मतलब होता है इस इंटरवल को छोड़कर, मतलब एक आई इंटरवल दे रखा है, तो अगर ये नंबर लाइन है, इधर माइनस वन है और ये प्लस वन है, तो इस इंटरवल को छोड़कर ये इंटरवल है जो भी है, ठीक है, मतलब आई जो है वो एक ऐसा इंटरवल है जो इसको छोड़कर, क्या लिखा है, I be any interval disjoint from this, यानी इसको छोड़कर, यानी इधर वाला और इधर वाला, यानी ये इसको दूसरे सेंस में ये बोल सकते हो माइनस इनफाइनाइट से one union, sorry minus one, minus infinite से माइनस वन और वन से इनफाइनाइट, ये इंटरवल है आई। मैंने पहले चलो बना दिया आपके लिए इंटरवल, इसको छोड़ दिया, ये हमारे इंटरवल हो गए। Prove that this function is increasing on I. चलो अब आई के बारे में तो पता है ना, ये है, तो ये प्रूव करना है कि इस इंटरवल में ये इंक्रीजिंग है। तो चलो डिफरेंशिएट करें, तो f(x हमारे पास है x plus one upon x, तो एफ डैश एक्स निकाल लेते हैं, यानी डिफरेंशिएट कर दो। एक्स का डिफरेंशिएशन वन होता है और वन अपॉन एक्स का डिफरेंशिएशन होता है minus one upon x square. अब कुछ लोग चिल्लाने लगेंगे सर कैसे, तो देखो differentiation of one upon x को क्या हम एक्स की पावर माइनस वन लिख सकते हैं, तो माइनस वन एक्स की power minus one minus one, तो माइनस वन एक्स की पावर माइनस टू, तो minus one upon x square, ये आ गया। चलो अब एलसीएम ले लो, तो एक्स स्क्वायर एलसीएम लिया तो ये एक्स स्क्वायर माइनस वन आया, तो वन को वन का स्क्वायर लिख लो, तो फैक्टर क्या आ गया, x plus one x minus one upon x square, f dash x. अब आपको फंक्शन इंक्रीजिंग देखना है, यानी कि आपने एफ डैश एक्स को ग्रेटर देन जीरो करना है, तो ग्रेटर देन जीरो कर रहे हैं x plus one x minus one upon में x square greater than zero, यही आएगा। अब आपने नंबर लाइन ले ली, एक फैक्टर आपका x प्लस वन है तो यानी एक्स की आएगी माइनस वन, एक आपका एक्स माइनस वन यानी प्लस वन। अच्छा, जिसमें स्क्वायर लगा होता है मैं बोलता हूँ नंबर लाइन पर उसको नहीं लोगे, ये मैंने रूल आपको सिखाया इनइक्वालिटी सॉल्व करने का, ठीक है। तो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव यही तो आएगा। तो आप, आप देखोगे कि आपको पॉजिटिव कब मिल रहा है, यानी आपको पॉजिटिव बताना ना ग्रेटर देन जीरो, तो आप क्या लिखोगे कि एफ डैश एक्स हमें पॉजिटिव यानी ग्रेटर देन जीरो कब मिल रहा है, जब एक्स हमारा बिलोंग कर रहा है किसमें, माइनस इनफाइनाइट से माइनस वन में यूनियन और वन से इनफाइनाइट में। तो क्या यही इंटरवल आई है देखो, तो आप कह दो कि this function is increasing on I, I यही इंटरवल था, देखो चेक कर लो सेम था, बस लास्ट टाइम आप कंक्लूड कर लो, समझ में आया, सेम था, ये सिंपल था, ठीक है, नोट कर लो इसको। बस इनइक्वालिटी अगर आप।